सुबह की भागदौड़ में चावल बनाना बहुत ही मुश्किल का काम है, तो क्यों ना बचे हुए चावल से बनाए जाए एक ऐसी रेसिपी जिसे लंच में भी दिया जा सके और बच्चे को, बड़े को, सभी को बहुत ही पसंद आए। नमस्कार दर्शकों, GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बचे हुए चावल की दो सी रेसिपी। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर आए हैं तो चैनल को SABSCRIBE करके ही जाइएगा। तो सबसे पहले हम Gajar rice बना लेते हैं। तो उसके लिए हम एक पैन लेंगे और उसमें ऐड करेंगे तेल और उसे हम गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे सूखी लाल मिर्च और इसी के साथ ऐड कर देंगे साबुत जीरा और इस दोनों चीज़ों को हम अच्छी तरह से कुक कर लेंगे। फिर हम यहाँ पर ऐड कर देंगे एक कटी हुई महीन प्याज और उसी के साथ ऐड कर दूंगी कद्दूकस किया हुआ गाजर। तो मैंने यहाँ पर एक प्याज लिया है और साथ में ली हूँ यहाँ पर तीन बड़े गाजर और इसे हाई फ्लेम पर हम कुक करेंगे। इसे हम जब तक कुक करेंगे जब तक कि इसका पानी सूख ना जाए, क्योंकि ये अपना पानी छोड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर पानी सारे सूख चुके हैं। इसे हम एक दो मिनट के लिए और कुक करेंगे। फिर हम ऐड कर देंगे बचे हुए चावल एक कप और इसे भी हम हाई फ्लेम पर कुक करेंगे। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे टेस्ट के हिसाब से नमक और इसे एक दो मिनट हाई फ्लेम पर मिला लेंगे। तो लीजिए तैयार हो गई Gajar rice झटपट। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसे गार्निशिंग कर देंगे उसी सूखी हुई लाल मिर्च के साथ। तो लीजिए बचे हुए चावल से तैयार है Gajar rice. अब हम तैयार कर लेते हैं matarjeera rice. तो उसके लिए एक पैन में तेल गरम करेंगे और तेल जब गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च, कुटा हुआ लहसुन, जीरा और काली मिर्च का साबुत और इसे भी हम एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे हाई फ्लेम पर। याद रखिएगा आपको ये सारे काम हाई फ्लेम पर ही करने हैं। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे मटर।
और इसे हम धीमी आंच पर कुक करेंगे। आप मटर को जितना देर तक कुक करिएगा, इसका स्वाद उतना ही अच्छा लगेगा खाने में। इसे पकाए मुझे 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़े से सॉल्ट और इसे हम हाई फ्लेम पर कुक कर लेंगे। सॉल्ट डालने के बाद ये अपना पानी छोड़ेगा, इसीलिए इसे हम हाई फ्लेम पर इसे पकाएंगे ताकि पानी जल्दी सोख ले और ये क्रिस्प जैसा भी हो जाए। तो 1-2 मिनट हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बचे हुए चावल और फ्लिप हम फ्लेम को हाई कर कर इसे हम मिला लेंगे 1-2 मिनट के लिए। आप चाहें तो आप यहाँ पर काली मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर उसे इस्तेमाल नहीं करूँगी। इसे 1-2 मिनट और हम कुक करेंगे कवर कर कर, ताकि ये थोड़ा सा पानी एब्जॉर्ब कर ले। तो हम इसे 1-2 मिनट के लिए कवर कर कर कुक कर लेते हैं। 1-2 मिनट के बाद सुपर्ब, बहुत ही चावल खिला खिला लग रहा है देखने में। अब हम इसे एक बार उलट पुलट कर लेंगे, फिर हम इसे निकाल लेंगे एक बर्तन में। तो हम इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं और इसे गार्निशिंग कर लेंगे हरे धनिया के साथ या फिर किसी भी चीज़ के साथ ही नहीं, क्योंकि ये मटर और जीरा ऊपर ऊपर से दिख रहा है तो ये खुद ही बहुत खूबसूरत लग रहा है। तो आपको वीडियो 1% भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को SABSCRIBE कर कर ही जाइएगा। तो फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए, आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and NAMASKAR।